हेलो फ्रेंड्स, आज मैं केसर वाली स्पंजी रसगुल्ला बना रही हूँ। भाई बहन का रक्षाबंधन आ रहा है, इसके लिए मैं स्पेशली ये रेसिपी डाल रही हूँ। तो ये मैं रसगुल्ला जो है सो गाय की फुल क्रीम मिल्क का पैकेट वाला दूध से बनाई हूँ। तो आप दूध को जो है सो अच्छे से उबालना नहीं है फाड़ने से पहले, पैकेट वाला दूध को लेके और उसको जो है सो हल्का हाफ़ गर्म करना है। उसके बाद आप उसको विनेगर या लेमन जूस से जिसे आपको फाड़ना है उसको अच्छे से फाड़ लेना है नीचे में गैस के नीचे उतार के। और फिर उसके बाद जो है सो छान के दो तीन बार पानी से, सादा पानी से धो लेना है। और फिर उसको पानी मलमल के कपड़े में डाल के पानी पोटली में पानी निकलने के लिए रख दे। एक दो घंटा के बाद अपने आप सारा पानी निकल जाएगा और ये पनीर जो है सो सूख जाएगा। तब बड़ा बर्तन में लेके आप अच्छे से हाथ से उसको मैश करें, बहुत अच्छे से मिल मिल आ जाए। उसके बाद जो है सो उसमें आप अपना केसर डालें या केसर वाला कलर डालें, जो भी डालना हो डाल के अच्छे से मिला ले। और जितना बड़ा माने आपको रसगुल्ला का पीसेस बड़ा छोटा बनाना है उस हिसाब से आप डो तैयार करके और बना लें। और हाथ में अच्छे से थोड़ा उसको गोली को टाइट करके करके उसके बाद फिर गोल गोल बनाना है। रसगुल्ला तैयार हो गया। अब पानी डालें, कुकर ले, कुकर में जो है सो हाफ़ कुकर मैंने पानी डाला, जितना बड़ा कुकर हो छोटा बड़ा उस हिसाब से, और चार चम्मच चीनी डाला और फिर केसर डाल दिया। अगर कलर डालना हो तो कलर डालें। फिर उसके बाद उसको पंद्रह बीस मिनट अच्छा से पका लिया, झाग अपने आप आता है, इसमें कोई रीठा उठा डालने का ज़रूरत नहीं है। और अच्छे से जब उबल गया, देखा देखने पड़ा जो रसगुल्ला सब अच्छे से पक रहे हैं, फिर कुकर का सीटी लगा के दो तीन सीटी लगा दे और फिर गैस पर से उतार के ठंडा होने दे। देखिए कितना अच्छा स्पॉन्जी रसगुल्ला बना है। और उसको जो है सो दूसरे बड़ा बर्तन में पलट के पानी निकाल ले उसका, और उसमें और अगर मीठा आप रसगुल्ला बनाना चाहते हैं तो उसमें चाशनी के लिए और चीनी डाल दे, आधा कप एक कप, जि, जितना मीठा आप रसगुल्ला बनाना चाहे उस हिसाब से आप चीनी डाल दे। और कुकर के अंदर ही रसगुल्ला रहने दे और पानी निकाल के उसका चाशनी बना ले और चीनी डाल के। और उसके बाद चाशनी जब बन जाए, दस पंद्रह मिनट चाशनी अच्छे से हल्का आंच पर बना के फिर इस कुकर में जो रसगुल्ला है उसके अंदर डाल के और कुकर बंद कर दे और एकदम ठंडा होने दे। जितना घंटा में आपका रसगुल्ला ठंडा हो जाए उसके बाद आप बर्तन में पलट ले। रसगुल्ला तैयार हो गया, स्पंजी रसगुल्ला। तो अब इसको सर्व कर सकते हैं और पंद्रह बारह माने आज बनाए तो कल खा सकते हैं, तो बहुत अच्छा मीठा हो जाता है अंदर से। नहीं तो दो चार घंटा नहीं तो दो चार घंटा के बाद भी आप खा सकते हैं, लेकिन हल्का मीठा लगेगा, उतना ज़्यादा मीठा नहीं लगेगा। तो इसलिए आप लोग प्लीज़ आप लोग बना के ट्राई करें और कमेंट में लिखिए कैसा बना। Thank you. फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ।